हेलो दोस्तों, आप सभी का वेलकम करते हैं आपके अपने चैनल Online Earning में। दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि आज तो है 10 तारीख और आज Rsgio 24 में वर्क करना है कि नहीं करना है, क्योंकि अभी इससे पहले जो ओल्ड प्लान चल रहा था इस महीने से पहले, उसमें आ, हर एवरी एवरी मंथ 10 तारीख को आ, क्लोज़ रहता था काम, आपको कोई काम नहीं करना आ, होता था। अगर कोई आप में से टास्क पूरा भी करता था तो उसको सेल्फ इनकम नहीं आती थी और टीम से भी इनकम नहीं आती थी। लेकिन जो नया प्लान स्टार्ट हुआ है, इस प्लान में आपको डेली ही वर्क करना है और इस प्लान में आज जो 10 तारीख है, 10 तारीख को भी आपको वर्क करना है। 10 तारीख को आप वर्क करेंगे तो आपको इनकम आएगी, टीम से भी इनकम आएगी और सेल्फ की भी इनकम आएगी। ये मैं आपको ये अपडेट then, आ, देना चाहता हूँ। और दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ये कंफ्यूज थे, तो मैंने सोचा इसके लिए स्पेशली एक वीडियो ज़रूर आप सभी को देनी चाहिए, जिससे आप सभी के कन्फ्यूज़न दूर हो जाएं। वैसे तो आप अपना एक ही टास्क complete करते हैं तो आपके कन्फ्यूज़न दूर हो जाते हैं। जब आप एक टास्क complete करके अपनी उस आईडी को लॉग आउट करते हैं तो आपको वहाँ पे देख सकते थे कि वहाँ पे आपको इनकम मिल रही है। मैं साइड में जो वीडियो चला रहा हूँ उसमें आपको दिख रहा होगा कि टास्क पूरे करने से इनकम आ रही है। तो उस तरीके से भी आप क्लियर कर सकते थे कि आपको इनकम मिल रही है कि नहीं मिल रही है। वैसे आपको वीडियो दे, देखने से क्लियर हो चुका होगा। तो अगर आपके टास्क बाकी हैं तो आप अपने टास्क पूरा कर सकते हैं। और दोस्तों, जो लोग आपकी टीम में टास्क नहीं पूरा कर रहे हैं उनसे टास्क पूरा कराइए, क्योंकि उनके कम से कम वो अपने बैलेंस मनी के पैसे यूज़ करके प्लान को कंटिन्यू कर सकते हैं और आगे अच्छा उनको प्लान आ, समझ में आए तो कंटिन्यू करें, आ, वरना वो एग्ज़िट भी कर सकते हैं। और आ, किसी भी आ, सभी मेंबर्स को अपने एक डायरेक्ट करने ज़रूरी हैं और जिसके डायरेक्ट में भी एक मेंबर नहीं लगा हुआ है वो अपने डायरेक्ट में एक आईडी लगा ले। वैसे तो सभी के बैलेंस मनी में पैसे पड़े हुए हैं, उसका यूज़ करके भी वो आईडी लगा सकते हैं। और दोस्तों, कंपनी ने आज एक बोनांजा अनाउंसमेंट किया है और इससे रिलेटेड अपडेट हम आगे आने वाली वीडियोस में आपको ज़रूर बताएंगे। और दोस्तों, डिडक्शन को लेके काफ़ी सारे लोगों का क्वेश्चन है कि 35% काटा जा रहा है, लेकिन देखिए एक तरीके से आप देखेंगे तो आपका सिर्फ 10% ही काट रहा है। इसके अलावा जो पैसा है आपको कहीं ना कहीं से वो पैसा मिल ही रहा है, क्योंकि देखिए 10% तो एडमिन चार्ज कट रहा है, वो कंपनी को जा रहा है, लेकिन उसके बाद आपका 10% जो री, री रीपर्चेज कट रहा है वो 10% आपका इंडिया नीड्स पे आपको मिल जाएगा। इंडिया नीड्स पे आप उसका यूज़ कर पाएंगे, इंडिया नीड्स पे आप उसका यूज़ कर पाएंगे, वो भी 100%। जितना आपको पैसा मिलेगा वो पूरा पैसा आप एक बार में भी यूज़ कर पाएंगे। तो वो आपका 10% जो कटा वो तो आपको मिल गया, प्रोडक्ट उसे बाय कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो आप प्रोडक्ट बाय करते हैं इंडिया नीड्स से, वो इंडिया नीड्स एक ई कॉमर्स वेबसाइट है, ई कॉमर्स वेबसाइट है, वहाँ से आप काफ़ी सारे अच्छे अच्छे प्रोडक्ट भी अभी काफ़ी सारे एड ऑन होने वाले हैं और फ़िलहाल में प्रोडक्ट वहाँ पे हैं और वहाँ पे डिलीवरी डिलीवरी चार्ज भी नहीं है और काफ़ी जल्दी वहाँ पे डिलीवरी भी हो रही है। आप सभी में से किसी ने प्रोडक्ट ऑर्डर किए होंगे तो उनको इसके बारे में ज़रूर जानकारी होगी। और इसके अलावा जो 10 परसेंट और कट रहे हैं वो रिन्यूअल के कट रहे हैं। तो मान लीजिए कि आपकी आईडी जिस प्लान से एक्टिवेट है उसकी डेट जब पूरी हो जाएगी तो आपको अपनी आईडी रिन्यूअल करनी ही है। तो कंपनी चाहती है कि आप सभी के बोझ, आप सभी को बोझ ना लगे, आप सभी को ये ना लगे कि मुझे एक ही बार में इतना सारा पैसा लगाना पड़ रहा है, इसलिए कंपनी आपके रिन्यूअल का पहले से ही इंतज़ाम कर चुकी है। आईडी में जितने का आपका विड्रॉल होगा उसका 10 परसेंट आपका कटेगा और रिन्यूअल वॉलेट में वो रिन्यूअल के लिए आपका पिन वॉलेट में जाएगा, वहाँ से आप पिन बना के आईडी एक्टिवेट कर सकते हैं। उस पैसे से ही रिन्यूअल इतना पैसा हो जाता है तो आप पूरा वो पैसा यूज़ करके कर सकते हैं। अगर कम पड़ता है तो बैलेंस मनी से ऐड करके कर सक एड ऑन करके कर सकते हैं। अगर इसके बावजूद भी कम करता है तो ऑनलाइन पेमेंट करके ऐड मनी करके भी अपनी आईडी रिन्यूअल कर सकते हैं। इसके अलावा पाँच परसेंट जो टीडीएस कट रहा है वो पाँच परसेंट आपका आ, सभी का नहीं कटेगा। यह काफ़ी सारे लोग ये अभी कंफ्यूजन में थे कि वो पाँच परसेंट सभी का कटेगा। यहाँ तक कि मैं भी ये कंफ्यूजन कंफ्यूजन में था कि वो सभी का कटेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। वो जिनका भी आ, दस दस हज़ार प्लस दस दस हज़ार प्लस का जिनका विड्रॉल लगेगा उनका ही वो चार्ज कटेगा, वो भी एक क्लोजिंग पे, जैसे कि मिनिमम तो पाँच सौ रुपये पे विड्रॉल है, वो ऑटोमेटिक विड्रॉल लगेगा। तो एक क्लोजिंग होती है तो दस प्लस दस हज़ार प्लस की इनकम अगर होती है उनकी एक क्लोजिंग में तो उनका वो आ, तो उनका टी डी एस पाँच परसेंट कटेगा। तो वैसे आप में से ज़्यादातर लोगों के तो टी डी एस नहीं कटने वाले हैं, तो पाँच परसेंट वैसे भी आपके लिए नहीं कटने वाला है। तो पाँच दस परसेंट ही जो है वो कंपनी के पास जा रहा है। इसके अलावा दस परसेंट आपका रिन्यूअल में मिल रहा है और इसके अलावा दस परसेंट आपका रीपर्चेज यानी कि इंडिया नीड्स पे यूज़ करने को लिए यूज़ करने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी को क्लियर हो चुका होगा कि डिडक्शन से रिलेटेड जो है वो क्लियर हो चुका होगा और आप सभी को ये भी क्लियर हो चुका होगा कि आज 10 तारीख है तो आज आपको टास्क complete करने हैं और आज आपको इनकम एड ऑन होगी। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए।